नमस्कार व्यूअर्स, Nath Krishna Aur Gauri Ki Kahani शो में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां पर देखने को मिला कि अब जीत किसी भी बात को मानने के लिए तैयार नहीं होता है। जहां पर परिवार वाले बोल रहे होते हैं कि जीत तुम्हारी आंखों के सामने ही तो सब कुछ हुआ है, देखो कृष्णा जानबूझकर पैसे धन दौलत प्रॉपर्टी सबके लिए तुम्हें छोड़कर चली गई है। लेकिन जीत का मन मानने को तैयार नहीं होता, क्योंकि वो जानता है जब कृष्णा कोई ऐसा काम करती है तो उसके पीछे कोई ना कोई बड़ी बात ज़रूर होती है। बोल देता है कि चाहे कोई कुछ भी कहे, लेकिन मुझे अपनी कृष्णा पर पूरा यकीन है कि वो जो कुछ भी कर रही है वो रुद्र से मजबूर होकर कर रही है, उसी ने किसी बात के लिए उसे मजबूर किया है। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है, जहाँ पर अब जो जीत है बार बार कृष्णा के पास फ़ोन करता है। पहले तो कृष्णा फ़ोन नहीं उठा रही होती है, लेकिन फिर वो फ़ोन उठाएगी तो क्या आपकी बार फ़ोन पर ही जीत को बताएगी रुद्र से क्योंकि उसने शादी क्यों हुई थी वो मजबूर। क्या अब की बार कृष्णा जीत के सामने खोल पाएगी इस नकली शादी का राज?